दोस्तों, मुझे बहुत सारा कमेंट आता रहता है कि संजय भाई मेरे फ़ोन में vi का सिम कार्ड लगा हुआ है और उस पर बिल्कुल भी इंटरनेट नहीं चल रहा है। तो अगर आप भी परेशान हो अपने vi के सिम पे इंटरनेट प्रॉब्लम से, बहुत ज़्यादा आपका इंटरनेट स्लो चलता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दे रहा है और कभी-कभी कॉलिंग में भी प्रॉब्लम आ जाता है, तो इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखते रहिएगा, क्योंकि मैं बहुत सारा एपीएन सेटिंग्स का वीडियो बनाता रहता हूँ। तो मुझे उसी पर कॉमेंट आप सभी का आ रहा था और उस पर यह भी कॉमेंट आ रहा था कि संजय भाई क्या ऐसा कोई सेटिंग्स नहीं है जो मैं बिना एपीएन सेटिंग्स किए हुए ही उसको मैं अपने फ़ोन में इंटरनेट को स्पीड कर सकूँ सेटिंग्स को करके। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आज मैं आपको कोई न्यू एपीएन सेटिंग्स नहीं बताने वाला हूँ, लेकिन आपको मैं ऐसा सेटिंग्स बताऊंगा, दो सेटिंग्स बताऊंगा। अगर दोनों को कर दे तो अपने फ़ोन में फॉलो करते हो और अच्छे से अपने फ़ोन में सेटिंग्स कर देते हो जैसा मैं आपको बताऊँगा, तो आपका इंटरनेट vi के सिम पे बहुत ज़्यादा तेज होने वाला है। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे भी आपको इस टाइप का वीडियो सब देखने को मिलता रहेगा। अगर आपका और कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं आपके लिए वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे सेटिंग्स को ओपन कर रखा है। आपको सेटिंग्स को ओपन करने के बाद में यहाँ पे मैं फर्स्ट सेटिंग्स बताऊंगा। और वैसे मैंने ये सेटिंग्स बहुत सारा वीडियो में बताया हुआ है, लेकिन मेरे चैनल से नए नए लोग, नए नए व्यूअर जुड़ते हैं तो उसके लिए सेटिंग्स मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे कमेंट आ रहा था। तो अगर अभी तक आपने इस सेटिंग्स के बारे में सीखा नहीं है, जाना नहीं, तो आपने क्या सीखा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जल्दी से सीख लीजिए। सबसे पहले आपको सिम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके फ़ोन में मिल जाएगा SIM card and mobile network के नाम से, कुछ भी नाम से मिल सकता है। तो सिंपली सिम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपको वोडाफोन के सिम पे क्लिक करना है, या मतलब आपको vi के सिम पे क्लिक करना है। vi जो है वोडाफोन और प्लस Idea मिल के ही बना है, तो मेरे पास वोडाफोन लिखा आ रहा है, मैं इस पर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे सिंपली एक्सेस पॉइंट नेम्स पे क्लिक करना है। तो घबराइए नहीं, जैसे मैं आपको पहले ही बोला कि न्यू एपीएन नहीं बताऊंगा तो नहीं बताऊंगा, ठीक है। सिंपली आपको देखिए आपके फ़ोन में डिफ़ॉल्ट एपीएन एक देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले रीसेट करना है। चलिए मैं रीसेट कर देता हूँ और रीसेट कुछ ही सेकंड्स में हो जाता है फ्रेंड्स, आपको घबराने की दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखिए वोडाफोन मोबाइल कनेक्ट के नाम से एक एपीएन आपको मिल जाएगा जनरल में। तो सिंपली इस पर क्लिक करके अप्लाई करना है और यहाँ पे देखिए एक एरो है, इस पर क्लिक करना है। तो मतलब ये जो है एडिट करने के लिए यहाँ पे ओपन हो जाएगा, एक्सेस पॉइंट नेम जो होता है वो ओपन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली कुछ नहीं करना है, जो होगा वैसे ही रहने देना है। यहाँ पे सिंपली यूजर नेम पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है कैपिटल में VI फोर जी, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे यूजर नेम में VI फोर जी लिख देना है और इसको सेव कर देना है। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा सर्वर, सर्वर पे क्लिक करना है और यहाँ पे डब्लू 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 डॉट उसके बाद यहाँ पे गूगल डॉट कॉम आपको यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। और उसके बाद फिर से इसको सेव कर देना है। चलिए मैं सेव कर देता हूँ। और यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऑथेंटिकेशन टाइप, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर देना है पी ए पी पैप। चलिए इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट को कुछ नहीं करना है, जैसे होगा वैसे ही रहने देना है। और उसके बाद यहाँ पे बियरर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नेटवर्क सिलेक्ट करना है। तो चलिए इसको पहले सबसे पहले ऊपर वाला जो है अनस्पेसिफाइड इसको अनटिक करना है और यहाँ पे सिलेक्ट करना है L T H S P A P, H S P A, H S U P, H S D P A, U M T S, E D G, G P R S. बस आपको इतना सिलेक्ट करना है और फिर इसको ओके करके सेव कर देना है। अगर आपके फ़ोन में मल्टीपल बीयर सपोर्ट नहीं करता है तो आपको वहाँ पे घबराना नहीं है, सिंपली एल टी ई कर देना है, यहाँ पे आपको सेकंड नंबर में मिल जाएगा, ठीक है। और फिर आपको सिंपली यहाँ पे मोर के बटन पे क्लिक करके इसको सेव कर देना है। जैसे सेव कर देंगे तो ये जो है उसी ए पी एन में क्रिएट हो जाएगा न्यू वाला सिस्टम, ठीक है, न्यू वाला सर्वर, और फिर आपका बहुत ज़्यादा स्पीड होने वाला है। तो ये फर्स्ट सेटिंग था। अब आपको मैं सेकंड सेटिंग्स बताता हूँ। तो फ्रेंड्स दूसरा वाला सेटिंग्स करने के लिए जैसे कि आपका इंटरनेट बहुत ज़्यादा स्पीड होगा तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब तक आपने दूसरा वाला सेटिंग्स नहीं करोगे अपने फ़ोन में तो आपका स्पीड नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको करना है कि अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च करना है फोर जी स्विचर। अब ये काम क्या करता है ये एप्लीकेशन, इससे आपका जो है मतलब इंटरनेट कभी भी टू जी पे नहीं आएगा, ठीक है। तो आपको फोर जी स्विचर यहाँ पे सर्च करना है और आपको एक एप्लीकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा four G L T E switcher. तो इसको क्या करना है, आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये बहुत ही कम एम बी का यहाँ पे एप्लीकेशन है, मतलब के बी का है। इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में कुछ ही सेकंड्स में ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो चलिए इंस्टॉल करके और आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसे इसको जो है अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। तो इसको अगर आप अप्लाई करते हो तो आपका कभी भी मोबाइल जो है टू जी और थ्री जी पे नहीं आएगा, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, क्योंकि ये बहुत ही कमाल का एप्लीकेशन है। सिंपली आपको इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद में ओपन करना है। ओपन जैसे ही करेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और उसके बाद यहाँ पे आपको सेट प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन मिलता है। इस पर क्लिक करके यहाँ से जो है आपको एल टी ई कर देना है, एल टी ई ओनली जैसे ही कर देंगे तो फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, अपडेट एंड रिफ्रेश कर देना है। फिर आपका काम खत्म है, आपका इतना तेज स्पीड चलेगा इंटरनेट कि आप देख के चौंक जाओगे। तो बस इतना ही आपको करना है, दो सेटिंग्स करना है। अगर फिर भी स्पीड नहीं होता है फ्रेंड्स तो नीचे कमेंट करके बताइएगा, हो सकता है आपके फ़ोन में कुछ और प्रॉब्लम हो तो मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। अपना फ़ोन का जो अपना मोबाइल जो मॉडल है वो लिख दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।